Hello YouTube this is Ganesh. तो दोस्तों, आप सभी का स्वागत एकदम ब्रांड न्यू वीडियो में। आज की वीडियो हम देखेंगे हमारा diwali fireworks stash 2021 part 5। Video शुरू होने से पहले इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, नीचे लाल वाला बटन दबा के चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को दबाकर ऑल पे टैप कर दीजिए। चलिए आज की वीडियो को शुरू करते हैं। चलिए देखते हैं दोस्तों पार्ट फाइव में हमारे पास कौन कौन से और किस प्रकार से पटाखे हैं। सबसे पहली आइटम हमारे पास है कैंडल, यानी कि पेंसिल्स। यह है सनशाइन की बारबी कैंडल। काफी अच्छी क्वालिटी का बॉक्स है। एमआरपी लिखे यहाँ पर वन थर्टी फाइव रुपीस और हमें यह बॉक्स पड़ा था एट्टी रुपीस का, जिसके अंदर टेन कैंडल्स देखने को मिलती हैं। ये काफी बड़े साइज की कैंडल्स है, लगभग फोर्टी फाइव सेंटीमीटर्स की। ये देखिए फाइव पीस बचे हैं हमारे पास और इनकी लेंथ काफ़ी अच्छी है और क्वालिटी भी अच्छी है। छोटे बच्चों की काफ़ी पसंद आती है और साथ साथ इन्हें पटाखे जलाने के लिए भी यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पिंक साइड से इन्हें होल्ड किया जाता है और इस साइड से नॉर्मल कैंडल से इस कैंडल को जलाया जाता है। टॉप साइड से देख सकते हैं आप, इस साइड से जलाया जाता है और इस साइड से पकड़ा जाता है इसे और फिर इसका मजा लिया जाता है। ये स्पार्कलर्स जैसा इफेक्ट निकालती है अगली साइड को, तो छोटे बच्चों के लिए काफ़ी हद तक सेफ होती है। नोवेलिटी crackers में फर्स्ट आइटम हमारे पास हैं गंगा यमुना रत्नास ब्रांड के फ्लावर बॉम्ब। काफ़ी अच्छी क्वालिटी का बॉक्स है। ये अनार क्रैकर है दोस्तों। 164 एमआरपी और हमें बॉक्स पड़ता फिफ्टी रुपीज़ का और एक बॉक्स में फाइव पीस देखने को मिलते हैं। रत्नास ब्रांड का तो काफ़ी अच्छी क्वालिटी भी होगी। अंदर से तीन पीस बचे हैं हमारे पास और एक पीस अगर हम देखें तो कुछ इस प्रकार का है। इसके अंदर इस प्रकार का एक स्टैंड भी मिलता है, गत्ते का होल जैसा, जिसे यहाँ टिकाया जाता है ताकि ये बिल्कुल ईजिली खड़ा हो सके ज़मीन पर। यहाँ पर इसके फास्ट बर्निंग पेपर जिसके अंदर हम फ्यूज़ भी देख पा रहे हैं मोटे वाला। इस क्रैकर में पहले अनार निकलता है पूरा का पूरा, जैसे कि यहाँ बना है, और फिर बहुत ही ज़ोरदार पटाखे की आवाज़ आती है। तो इसे सेफली जलाए दोस्तों, और ये बहुत ही ऑसम आइटम है नोवेलिटी crackers में diwali में यूज़ करने के लिए। मुझे ये पर्सनली काफ़ी पसंद है। सूती crackers में इस पार्ट फाइव के स्टैश में हमारे पास है सुकरा ब्रांड के हाइड्रो बॉम्ब ग्रीन। ग्रीन यानी कि सूतली क्रैकर, जिसके हमारे पास दो बॉक्सेस हैं। होलसेल पैकेजिंग में काफ़ी सस्ते मिलते हैं। एमआरपी लिखी वन हंड्रेड एटीन रुपीज़ और रिटेल में हमने पर बॉक्स कॉस्ट दी है फिफ्टी रुपीज़ की। एक बॉक्स के अंदर टेन पीस देखने को मिलते हैं। अगर इस बॉक्स को खोलकर देखें तो काफ़ी अच्छी क्वालिटी के बड़े साइज के सूतली क्रैकर देखने को मिलते हैं। ये दशहरे में भी काफ़ी काम आते हैं रावण वगैरह को बनाने में, और आवाज़ काफ़ी ज़ोरदार है इनकी, इनके प्राइस के हिसाब से। एक पीस देखें तो कुछ इस प्रकार का है। इसका फ्यूज़ हमने निकाल कर रखा है। लेंथ देख सकते हैं आप कितनी है इसके फ्यूज़ की, थोड़ी सी कम है तो सेफली जलाएं। हाइड्रोबम लिखा है इसके ऊपर और काफ़ी टाइटली पैक्ड है सूतली, यानी कि उतनी ही ज़ोरदार आवाज़ होगी। तो ये है सुकरा ब्रांड के हाइड्रोबॉम्ब ग्रीन। रॉकेट्स में स्टैश में हमारे पास है सनशाइन ब्रांड के नासा रॉकेट। काफ़ी अच्छी क्वालिटी का बॉक्स है। इसकी खास बात यह है कि बहुत ही सस्ता मिला है दोस्तों। मैं आपको बताता हूँ, वन थर्टी थ्री रुपीज़ की एमआरपी है और हमें दोस्तों ये बॉक्स पड़ा था रॉकेट्स का सिर्फ और सिर्फ फोर्टी रुपीज़ का, और एक पैकेट में टेन पीस देखने को मिलते हैं। काफ़ी अच्छी क्वालिटी की पैकेजिंग भी है इसकी। होलसेल में लिया था हमने, इसलिए बहुत ही सस्ता मिल गया था फोर्टी रुपीज़ का दोस्तों। लेकिन कमाल की चीज़ है, एक पीस अगर हम देखें तो कुछ इस प्रकार का है, छोटा साइज है लेकिन आवाज़ करता है आकाश में। फ्यूज़ भी अच्छी क्वालिटी का है, यहाँ से काफ़ी भारी भी है, लेंथ थोड़ी कम है यानी कि हाइट थोड़ी कम पकड़ेगा, लेकिन ये नासा रॉकेट आवाज़ करता है, सिंगल रिपोर्ट करता है आकाश में। तो ये है सनशाइन का नासा रॉकेट। लड़ियों में हमारे पास हैं सनशाइन ब्रांड की टर्की लार्स। फाइव पीस इंक्लूड किए हमने इसके। इंडिविजुअली रिटेल में एक पीस नाइन रुपीज़ या टेन रुपीज़ का मिल सकता है, लेकिन अगर हम इसको फिफ्टी पीसीस के रैक में खरीदेंगे तो हमें एट रुपीज़ पर लार के हिसाब से भी मिल सकते हैं। अंदर से एक लार कुछ इस प्रकार की है दोस्तों, काफ़ी अच्छी क्वालिटी है। देखिए एक भी पटाखा नहीं निकल रहा और ये काफ़ी ज़ोरदार आवाज़ भी करते हैं, जिन्हें अगर आप चाहें तो इंडिविजुअली बिजली crackers की तरह भी चला सकते हैं कुछ इस प्रकार से निकाल कर। तो ये हैं दोस्तों सनशाइन ब्रांड की टर्की लार्स। अगली आइटम हमारे पास है तुषार ब्रांड की कलर स्पार्कलर्स नंबर टेन। काफ़ी रंग बिरंगा डब्बा है। एमआरपी लिखी है फोर्टी रुपीज़ और हमें डब्बा पड़ा था इन रिटेल में ट्वेल्व रुपीज़ का। अमृतसर की मैन्युफैक्चरिंग है, बॉक्स काफ़ी अच्छी क्वालिटी का है, टेन नंबर यानी कि टेन सेंटीमीटर्स की स्पार्कलर्स हैं। कुछ इस प्रकार के टेन पीसेस देखने को मिलते हैं, हमारे पास फाइव पीसेस बचे हैं। एक पीस अगर हम देखें कुछ इस प्रकार का है। ये होलसेल में आपको बहुत सस्ती पड़ सकती है और diwali के आसपास लोग पटाखे बांटते भी हैं तो उसके लिए भी आप यूज़ कर सकते हैं इस तरह की स्पार्कलर्स को। तो ये है तुषार ब्रांड की colour sparklers number ten. Bullet crackers में हमारे पास इस स्टैश में है सुनिंदिया ब्रांड के डीलक्स बुलेट क्रैकर और ये दोस्तों मेरे हिसाब से one of the loudest sound निकालते हैं बुलेट crackers में। एक बॉक्स कुछ इस प्रकार का है, बॉक्स में टेन बुलेट crackers देखने को मिलते हैं। एमआरपी लिखी है वन नाइन्टी रुपीज़ और हमें रिटेल में डब्बा पड़ा था थर्टी फाइव रुपीज़ का। काफ़ी अच्छी क्वालिटी है डब्बे की। इसको खोल कर देखें तो अंदर से भी काफ़ी सुंदर बुलेट crackers देखने को मिलते हैं। एक पीस अगर हम देखें तो कुछ इस प्रकार का है, काफ़ी बड़ा साइज है इसका। यहाँ टॉप में रबड़ की बुलेट होती है जो कि आकाश में निकलती है जोरदार आवाज़ करते हुए। ये थोड़ा सा अनार का इफेक्ट भी निकालते हैं ज़्यादातर बुलेट क्रैकर। बेस और टॉप पार्ट भी आप देख सकते हैं। फ्यूज थोड़ा छोटा है, सेफली जलाएं, सेफली जलाएं इसे और ये आवाज़ एक नंबर करता है। तो ये है सुनिंदिया का डीलक्स बुलेट क्रैकर जिसे हम अगली वीडियो में टेस्ट भी करेंगे और साथ साथ इन सारे crackers को टेस्ट करेंगे हमारी नेक्स्ट वीडियो में। तो चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को ऑल पे टैप करना मत भूलिएगा। चक्रियों में हमारे पास है कॉक ब्रांड की ग्राउंड चक्कर 45 सेंटीमीटर्स, हंड्रेड रुपीज़ का ये बॉक्स पड़ा जबकि इसकी एमआरपी है one forty nine rupees. Thirty percent discount पे हंड्रेड रुपीज़ का पड़ा था हमें और एक बॉक्स में टेन फोर्टी फाइव सेंटीमीटर्स की चक्री होती है। काफ़ी अच्छी क्वालिटी का बॉक्स है दोस्तों। इसके अंदर देखिए कुछ इस प्रकार की चक्रियां हैं, प्लास्टिक है ऊपर और नीचे लगा हुआ बेस और टॉप पार्ट में, यानी कि काफ़ी देर तक घूमती है वाली चक्रियां। 45 सेंटीमीटर्स की है तो लगभग 30 से 40 सेकंड तो चलनी ही चाहिए। तो ये है कॉक ब्रांड की ग्राउंड चक्कर 45 सेंटीमीटर। नेक्स्ट आइटम हमारे पास है डक ब्रांड के crackling bubblers flower pot super giant. ये क्रैकलिंग बबल्स इफेक्ट निकालते हैं दोस्तों अनार, बहुत ही सुंदर।
एमआरपी लिखी है सिक्स थर्टी रुपीज़ और हमें ये बॉक्स पड़ा था टू ट्वेंटी रुपीज़ का। काफ़ी अच्छी क्वालिटी की पैकेजिंग और एक बॉक्स में फाइव पीस देखने को मिलते हैं। अंदर हमारे पास तीन पीस बचे हैं। कलर डिफरेंट है लेकिन सबका इफेक्ट सेम ही है। एक पीस अगर हम देखें कुछ इस प्रकार का है, काफ़ी भारी है। बेस पार्ट देख सकते हैं, टॉप पार्ट यहाँ पर फ्यूज़ है। ओवरऑल क्वालिटी काफ़ी अच्छी है और क्रैकलिंग बबलर्स इफेक्ट के लिए मैं भी काफ़ी एक्साइटेड हूँ, जो कि हम टेस्ट करेंगे अगली वीडियो में। तो ये है डक ब्रांड का crackling bubblers flower pot super giant. Next मटका अनार में हमारे पास है लड्डू अनार। ये है गुड़िया ब्रांड के मिनी पर्ल फ्लावर पॉट्स। एक बॉक्स में फाइव पीस होते हैं, हमने दो बॉक्सेस लिए हैं और ये भी लिए हमने होलसेल में, क्योंकि इनकी एमआरपी से काफ़ी कम प्राइस है। एमआरपी थ्री हंड्रेड रुपीज़ पर बॉक्स और हमें प्राइस पे पड़ी है सिर्फ साठ रुपये डब्बे के हिसाब से। एक बॉक्स अगर हम देखें तो कुछ इस प्रकार का है, इसमें फाइव पीस देखने को मिलेंगे। जैसा कि यहाँ लिखा है, अगर इसे खोलें तो अंदर से बिल्कुल लड्डू की तरह है मटका अनार, काफ़ी अच्छे लग रहे हैं। एक पीस अगर हम देखें तो ये बड़ा वाला पीस देखते हैं थोड़ा सा जो लग रहा है कुछ इस प्रकार का है। काफ़ी अच्छी ब्रांडिंग है और काफ़ी भारी है, लगभग 150 ग्राम्स का है, जितना भारी एक फ़ोन होता है और लगभग चलना चाहिए 15 से 20 सेकंड। तो हाइट काफ़ी अच्छी होगी इस मटका अनार की मुझे लगता है, और बिल्कुल लड्डू की शेप का लग रहा है। तो ये है गुड़िया ब्रांड की मिनी पर्ल मटका अनार। स्काई शॉट्स में हमारे पास है कॉक ब्रांड के जैस्मिन कोर स्काई शॉट्स, जो कि पहली बात तो काफ़ी भारी हैं। हमारे पास दो बॉक्सेस हैं जो कि हमने होलसेल में लिए थे और पर बॉक्स अगर हम एमआरपी देखें तो यहाँ लिखी है नाइन हंड्रेड फिफ्टीन रुपीज़ और हमें पर बॉक्स कॉस्ट पड़ी थी सिर्फ और सिर्फ फोर हंड्रेड रुपीज़ की। एक बॉक्स अगर हम देखें तो कुछ इस प्रकार का है, काफ़ी अच्छी क्वालिटी है। बॉक्स के अंदर आपको तीन पीस देखने को मिलते हैं, थ्री यूनिट्स, जैसा कि यहाँ लिखा है। टू इंच के शेल्स हैं, काफ़ी अच्छी क्वालिटी है। पहले तो ये वार्निंग साइन जिससे ऑथेंटिकेट होता है कि कॉक ब्रांड के हैं, लिखा है white colour stars in the sky, यानी कि वाइट इफेक्ट देखने को मिलेगा हमें आकाश में। तीन पीस कुछ इस प्रकार के हैं। साथ ही साथ ऐसा स्टैंड भी मिला है इस बॉक्स के अंदर। ये शॉर्ट्स काफ़ी अच्छे हैं। एक पीस अगर हम देखें तो कुछ इस प्रकार का है, इसके ऊपर लिखा है कॉक ब्रांड जैस्मिन कोर, ऐसा इफेक्ट होना चाहिए। क्वालिटी काफ़ी अच्छी है, प्रॉपर ब्रांडिंग, फ्यूज है, मोटे स्काई शॉट वाला, बेस कुछ इस प्रकार का, टॉप पार्ट कुछ इस प्रकार का, दो इंच का शेल देख सकते हैं हम, थोड़ा सा पतला है लेकिन फिर भी स्काई डोमिनेट तो करेगा ही। स्टैंड में स्पेशल जगह दी है फ्यूज़ के लिए, कुछ इस प्रकार से टिकाने के लिए, ये देखिए, और ऐसे इसे ज़मीन पर रखकर, बिल्कुल इवन ज़मीन पर रखकर चलाने के लिए। तो ये है कॉक ब्रांड का जैस्मिन कोर। नेक्स्ट हमारे पास है विशेषता की colour sparklers number thirty five pieces एक बॉक्स में देखने को मिलेंगे। थर्टी नंबर यानी कि ये थर्टी सेंटीमीटर की स्पार्कलर है, विशेषता ब्रांड की है। तो दोस्तों इसका इफेक्ट बहुत ही वाइड और स्पेशल होता है, मैं आपको भी दिखाता हूँ। एमआरपी पर बॉक्स लिखी है वन एटी रुपीज़ और हमें पर बॉक्स कॉस्ट पड़ी है फिफ्टी रुपीज़ की। एक बॉक्स कुछ इस प्रकार का है, फाइव पीस है, तो देखते हैं किस प्रकार के हैं दोस्तों। ये देखिए कुछ इस प्रकार के इनको देख सकते हैं आप, काफ़ी मोटा इफेक्ट है दोस्तों इनका, नॉर्मल फुलझड़ी से काफ़ी ज़्यादा ब्राइट और वाइड इफेक्ट करती है ये वाली फुलझड़ी। तो ये है दोस्तों विशेषता की कलर स्पार्कलर्स नंबर थर्टी, जिसके हमने दो डब्बे लिए हैं इस स्टैश में, जिससे हम ये सारे पटाखे चलाएंगे अगली वीडियो में।
सो फ्रेंड्स, इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आप इन सभी पटाखों की टेस्टिंग देखना चाहते हैं, हमें नीचे कमेंट करके जरूर बताएं। इस वीडियो को नीचे शेयर बटन दबाकर अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ शेयर कीजिए किसी भी सोशल मीडिया साइट पे, ताकि वो भी इस वीडियो का मजा ले सके। आपसे मिलते हैं दोस्तों अगली वीडियो में।